बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर हम जो चीज़ देखने वाले हैं वो है git और GitHub होती क्या है। git और GitHub कौन कौन सी चीज़ें हैं और इनके बारे में नॉलेज गेन करना एक डेटा साइंटिस्ट, एक एआई इंजीनियर या मशीन लर्निंग इंजीनियर के लिए क्यों ज़रूरी है। इसको स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक गुजारिश है कि आप मुझे बता सकते हैं कि जब आप कभी कोई डॉक्यूमेंट सेव करते हैं या कोई पिक्चर सेव करते हैं और उसमें कुछ एडिटिंग करते रहते हैं, फॉर एग्जांपल आप मास्टर का थीसिस लिख रहे हैं या बैचलर की रिपोर्ट लिख रहे हैं, कोई भी डॉक्यूमेंट बना रहे हैं, तो आप उसके डिफरेंट वर्जन्स जो हैं वो बनाते हैं। अक्सर औकात वो वर्जन्स जो होते हैं वो डिफरेंट नेम्स के साथ आप बनाते हैं। अब उन वर्जन्स को डिफरेंट फाइल्स में सेव करने के बजाय अगर आप एक ही डॉक्यूमेंट सेव डॉक्यूमेंट में सेव करें तो उसको हम बोलते हैं version control system. And Git is one of the version control system जिनको आज, जिसे आज हम यूटिलाइज करने वाले हैं। git क्यों ज़रूरी है? क्योंकि डॉक्यूमेंट्स आपस में गिटमिट करते हैं और लड़ते रहते हैं, इस वजह से git और GitHub सीखना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ओपन सोर्स क्या होता है, हम इस कॉन्सेप्ट को भी आज जो है वो देखने वाले हैं। अब हम बात करते हैं कि git एंड GitHub के अंदर कौन कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो इन्वॉल्व हैं। मेरी स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही है, यहाँ पे हम देखते हैं कि जनाब git और GitHub क्या है। सबसे पहले चीज़ git एंड GitHub के बारे में जानने के लिए आपको GitHub website का तो पता होगा, but there are many people जिनको GitHub का ही नहीं पता। So for them this would be an easier task to learn कि किस तरीके से git एंड GitHub हमारे पास काम करती हैं। यहाँ पे अगर आप गौर करें कि आज के इस लेक्चर के लिए हम ये भी देखेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से आपके पास GitHub के अकाउंट्स जो हैं वो अवेलेबल हैं। अगर आपके पास GitHub का अकाउंट नहीं है तो आज आप वो भी बनाने वाले हैं, क्योंकि आज का टास्क यही है कि आप GitHub का अकाउंट बनाएंगे और GitHub के अकाउंट के ऊपर अपना जो वर्जन कंट्रोल सिस्टम है उसे मैनेज करेंगे। आज जो हम पॉइंट्स डिस्कस करने वाले हैं उनमें वर्जन कंट्रोल सिस्टम है, version control system hosting services कौन कौन सी होती हैं वर्जन कंट्रोल सिस्टम की, and then Git and GitHub किस तरीके से काम करती हैं, रेपो या रेपोजिटरी स्ट्रक्चर कैसे होती है, लोकल और रिमोट रेपो ऑपरेशंस कौन कौन से होते हैं, कमिट क्या होता है, पब्लिश क्या होता है, and then we are going to learn some other tips and tricks as well. और ये लेक्चर सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है अगर आप git और GitHub को यूज़ कर रहे हैं और अपने सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स सेव करना चाहते हैं। Just think about in a minute कि वर्जन होता क्या है। यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल दी है कि अगर आप वर्जन के बारे में डिस्कस करना चाहें तो आपको पता है कि आपके पास विंडो 92 थी, उसके पहले एम एस डॉस का सिस्टम था, फिर 1 आई, फिर आपके पास विंडो 95 आई, फिर एक्स पी twenty twenty, two thousand one I, and then आपके पास विस्टा विंडो आई 2006 में, उसके बाद विंडो का वर्जन आया 2009 का, 2009 के बाद आपके पास विंडोज़ का वर्जन आया विंडोज़ 8 का जो 2012 में आया, and then you have window 10 2015 में, एंड आजकल विंडोज़ 11 चल रही है, जो आपको पता है कि विंडोज़ के डिफरेंट सिस्टम है। ये जितने भी विंडोज़ की टाइप्स हैं या एक्चुअल में वर्जन्स हैं विंडो के, ठीक है, from basic to the advance one, और इस इन्हीं को हम वर्जन्स बोलते हैं। वर्जन्स क्यों ज़रूरी होते हैं? Because whenever you are talking about something जो आपके दिमाग में एक फाइनल प्रोजेक्ट आपने कंप्लीट कर लिया, उसी प्रोजेक्ट को फर्दर आगे एक और एडवांस स्टेज पर ले जाने के लिए आपको नई फाइल सेव करने की ज़रूरत नहीं है। You can say कि ये फाइनल प्रोजेक्ट है और इसमें ही मैं एडिशन करता जाऊंगा, लेकिन पिछले वर्जन्स भी सेव रहेंगे।
इसी तरीके से हम डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स के और different I P Y N B files के वर्जन्स को सेव करते रहते हैं। वर्जन्स क्या होते हैं? एक डिफरेंट शक्ल of the same file. We are going to do that today. और अब अगर हम बात करें कि हमें ट्रैक या मैनेज क्यों करना होता है डिफरेंट वर्जन्स ऑफ कोड को, ये तो विंडो की वर्जन्स हैं और हर विंडो के वर्जन्स में डिफरेंट कोड्स होते हैं। हमें क्यों ज़रूरी है विंडोज़ के वर्जन्स को मैनेज करना? उसके लिए एक सिंपल सी एग्जांपल मैं आपको देता हूँ कि जब आपके पास कोई भी कोड अवेलेबल होता है उसके डिफरेंट वर्जन्स आप सेव करते हैं। से फॉर एग्जांपल हम पांच लोग एक ही कोड के ऊपर काम कर रहे हैं और उन, उन पांच किस्म के कोड्स को जब हम एक जगह पे इकट्ठा करते हैं तो हमारे पास से फॉर एग्जांपल मेरे एक टीम मेंबर ने कोई चीज़ उस कोड के अंदर ऐड की and then I am going to add my own stuff, then the third person, then the fourth, then the fifth. तो जिसने जहाँ पे जो चीज़ ऐड की होगी उस एक पॉइंट पे हम वर्जन्स को सेव करते हैं। फॉर एग्जांपल आज के दिन मैंने जो काम किया वो सारा वहाँ पे सेव हो रहा है, तो that would be one version of my code, then the other version of my code. और इन वर्जनिंग सिस्टम की वजह से Git and GitHub versions control system जो आपके सामने आए हैं, इसी वजह से हम डिफरेंट, uh, जो वर्जन्स हैं उन्हें सेव करते हैं। एक छोटी सी मिसाल मैं देता हूँ। यहाँ पे आपने एक डॉक्यूमेंट बनाया, uh, क्या ये एक सही तरीका है एक डॉक्यूमेंट बनाने का? से फॉर एग्जांपल ब्रीफिंग डॉक्यूमेंट, मैंने एक डॉक्यूमेंट बनाया ब्रीफिंग डॉक्यूमेंट का, अब उसके अंदर मैंने करनी है चेंजेस। जस्ट इमेजिन कि ये चेंजेस करने के बाद मैं एक नई फाइल बनाऊं जिसका नाम रखूं फाइनल, फिर एक नई फाइल बनाऊं जिसका नाम, नाम रखूं फाइनल रिवाइज्ड, फिर मैं किसी से इंफॉर्मेशन ले के उसके अंदर ऐड करूं और उसको मैं बोलूं final revised version two. Is it a nice way to do that? अब आपके दिमाग में क्वेश्चन होगा ये भी ठीक है, लेकिन आपको अगर मैं बताऊं कि ये चारों फाइल्स एक ही फाइल में रख के आप वर्जन कंट्रोल सिस्टम को यूज़ करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, आपको जब दिल करे, जिस स्टेज पे दिल करे, आप back to the code move कर सकते हैं। उसी को हम वर्जन कंट्रोल सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। And this is how you have to work on the version control systems. अब हम क्यों करते हैं डिफरेंट चेंजेस अपने कोड के अंदर और उनको सेव क्यों करते हैं, उसकी रीज़न है। उसकी मेन रीज़न जो है हमारे पास जनाबे वाली वो है बैकअप सेव करने के लिए, हमारे किसी भी कोड के बैकअप को सेव करने के लिए। और अगर हम फ्यूचर में कोई बहुत बड़ा ब्लंडर कर दें तो हमें बैकअप सेव हो और हम वापस जाके अपने डेटा को जहाँ पे ब्लंडर हमने कॉज किया था वहाँ पे जाके उसको देख सकें। सेकंड ये हो सकता है कि हम डिफरेंट ब्रांचेस सेव करते हैं। For example maintain old release while working on the new one. तो हम क्या करते हैं, एक ब्रांच के अंदर ओल्ड वर्जन रख देते हैं, दूसरी ब्रांच के अंदर मेन रखते हैं, तीसरी के अंदर नया वाला रखते हैं। So this is how we can actually do the branching. Branching क्या होती है, एक ही दरख्त यानी कि एक ही प्रोजेक्ट है लेकिन डिफरेंट वर्जन्स को हम डिफरेंट वे में कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। So main, old and new one. So this is how we can do that. Then हमारे पास आता है जनाब collaborative work space. For example हम पांच लोग या तीन लोग एक ही प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, we can work in parallel way, लेकिन जो काम मैं एडिट करूंगा, मैं ऐड करूंगा किसी भी एक कोड की फाइल के अंदर, the other person can actually see और वो उसको कंफर्म या रिमूव कर सकता है। So this is how you can collaborate by using parallel parallel coding things in GitHub version control system. इस वजह से GitHub या git को यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। अब हमारे पास जो डिफरेंट किस्म के वर्जन कंट्रोल सिस्टम है, अगर उनकी बात की जाए तो इनको वी सीज बोला, V C S S, V C S S, V C S बोला जाता है, इसको वी सीज बोला जाता है, यानी कि version control systems, right, V C S N S at the end. और ये हमें क्या करते हैं, ये हमें track, manage and distribute revisions को हेल्प आउट करने के लिए हमें ज़रूरी होते हैं। And we can standard actually standardize in modern development. Development हम क्या कर सकते हैं, हम मॉडर्न डेवलपमेंट के एरा में अगर 200 बंदे एक टीम के अंदर हैं, सो that doesn't mean कि एक बंदे ने अगर फाइल डिलीट कर दी बाकियों के पास अवेलेबल नहीं होगी। सो वर्जन्स का मतलब ये है कि अगर किसी बंदे ने फाइल डिलीट की है, so we can go back behind that step और उस वर्जन को दोबारा से हम लेके आ सकते हैं। For example, there were many version control systems beforehand. Revision control system एक आर सी एस था, एक कंकरेंट वर्जन सिस्टम था, फिर हमारे पास सब वर्जन्स आ गए थे S V Ns, and then at the end Git आया था। अब होता क्या है कि सबसे पुराना जो था वो सारे के सारे गायब हो गए because of something which I am going to tell you now. Git हमारे पास आजकल सबसे इंपॉर्टेंट एंड मशहूर ज़माना वर्जन कंट्रोल सिस्टम है। उसकी रीज़न है, वो क्या रीज़न है, अब आप कंफ्यूज ना कीजिएगा खुद को git और GitHub से। I am going to tell you कि git क्या है और GitHub क्या है, इन दोनों में फ़र्क क्या है। Git, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि git ही क्यों बहुत इंपॉर्टेंट वर्जन कंट्रोल सिस्टम है। पहली चीज़, ये टोटली मुफ्त में अवेलेबल है। दूसरी चीज़, ये ओपन सोर्स यानी कि फ्री में अवेलेबल है और people can actually improve that version. अगर आप, आप डेवलपर हैं और आप इस कम्युनिटी में git को इम्प्रूव करना चाहते हैं, you can actually write the code inside their Git main code branch. Then it's a super fast thing, मतलब ये कि आपके छोटे से सिस्टम में भी ये काम कर जाता है और फिर स्केलेबल भी है, बड़े सिस्टम्स में भी काम करेगा। फास्ट मर्जिंग एंड ब्रांचिंग, यानी कि मर्ज करना दो फाइलों को या ब्रांचिंग उसकी करना बहुत ही स्पीड के साथ होती है। मोस्ट फेमस वी सी एस है ये हमारे पास वर्जन कंट्रोल सिस्टम है फॉर पोर्टफोलियोज। लोग अपना पोर्टफोलियो यहाँ पे बनाते हैं, जैसे मैंने अपने पूरे के पूरे कोर्सेज यहाँ पे अपलोड किए हुए हैं यूजिंग git, और इसकी बेस पे लोगों ने फॉर एग्जांपल डेटा साइंटिस्ट और एआई डेवलपर ने अपनी अपनी नोटबुक्स जो हैं वो अपलोड की होती हैं ऑन ऑन अ होस्टिंग सर्विस, जिसके बारे में हम बात करेंगे। Not that only, more than 99% I would say, not 90%, because uh, I just uh, wanna say these days निन्यानवे फीसद लोग git को यूज़ करते हैं to manage their softwares other than the companies जो पुराने तरीके से डिफरेंट वर्जन कंट्रोल सिस्टम को यूज़ कर रही हैं। ख़ास तौर पे डेटा साइंस कंपनीज जो हैं आजकल वो git को यूज़ कर रही हैं। और git के साथ साथ अगर हम git को मद्देनज़र रखें, then we can also talk about one thing which is very important, और उस चीज़ के बिना तो गुजारा होता ही नहीं है, ठीक है। वो क्या है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। वर्जन कंट्रोल होस्टिंग सर्विसेज। अच्छा, git जो है ये एक सॉफ्टवेयर है which helps us to control the versions of a system. हमने अभी इंटरनेट की बात नहीं की, मैं आपके सिस्टम की बात कर रहा हूँ। आप अपने सिस्टम में भी git को इंस्टॉल करके डिफरेंट वर्जन्स को कंट्रोल कर सकते हैं।
I am going to repeat that. Git एक सॉफ्टवेयर है, आप अपने सिस्टम में इंस्टॉल करें और उस सिस्टम के अंदर रहते हुए आप वर्जन कंट्रोल सिस्टम्स के यूज़ कर सकते हैं। That is called git. अब बात करते हैं अगर हमने ऑनलाइन कोई काम करना है git को यूज़ करते हुए, for that we have to use a version control hosting services, ठीक है, वन, वन और टू ऑफ देम और whatever you want to use. मशहूर ज़माना कौन सी है वो भी आपको पता है, लेकिन I am going to tell you. ये हमें क्या करता है, ये हमें इनेबल करता है to share the version control repositories. For example, जो काम आपने अपने पीसी के अंदर किया, अपने सिस्टम के अंदर वर्जन्स डिफरेंट बनाए, आप उन्हीं वर्जन्स को एज इट इज़ GitHub के ऊपर या किसी भी वर्जन कंट्रोल होस्टिंग सर्विस के ऊपर, टोटली ज़्यादातर फ्री ही होती हैं, वहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। नॉट ओनली दैट, वो इंटरनेट बेस्ड होती हैं और आप उसको पब्लिक भी रख सकते हैं, प्राइवेट भी, यानी कि आप खुद से भी, अ, उसको यूज़ कर सकते हैं ओनली यू, या आप चाहते हैं कि लोग देखें उस रेपोजिटरी को तो आप उस पर अपना पोर्टफोलियो या कोई भी चीज़ अपलोड करके लोगों को भी बता सकते हैं कि this is how I am working on, ठीक है। सो हमारे पास एग्जाम्पल क्या है, सोर्स फोर्ज है, बिट बकेट बहुत मशहूर है, git लैब भी बहुत मशहूर है, लेकिन सबसे ज़्यादा मशहूर है GitHub। GitHub ही हमारा टॉपिक है और हम इसी को यूज़ करने वाले हैं। GitHub क्यों इंपॉर्टेंट है, उसकी रीज़न है। GitHub इस वजह से इंपॉर्टेंट है because people use this a lot, और ख़ास तौर पे GitHub जो है ये माइक्रोसॉफ्ट ने परचेज़ की हुई है और इनकी जो इस वक्त एआई की दुनिया के अंदर ख़ासतौर पे कोडिंग सिस्टम के अंदर जो डिफरेंट पैकेजेस हैं ख़ासतौर पे टीचर्स और स्टूडेंट्स के लिए टोटली फ्री हैं, and at the end GitHub Copilot इनका बहुत ज़बरदस्त काम करता है। That is why we are going to focus on GitHub. अब GitHub जो है ये वर्जन कंट्रोल सिस्टम है और हमारे पास जो git है, Git is a kind of software which you can install on your PC, और आप अपने पीसी के अंदर भी git को सेव करके और यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने वर्जन कंट्रोल होस्टिंग सर्विस से उसको यूज़ करना है, then you have to install Git on your PC और उसको फेच करेंगे आप GitHub के अकाउंट के साथ, तो आपका GitHub का अकाउंट होना ज़रूरी है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि git क्या है और GitHub क्या है, क्योंकि जिन लोगों को अगर नहीं पता अभी भी git क्या है और GitHub क्या है, we have to think about that in later, uh, stages as well, क्योंकि अभी से आपने सारे के सारा पोर्टफोलियो GitHub पे बनाना शुरू कर देना है। But before going into the direction, यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें मैं बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल GitHub जो है वो यूज़र पर्सपेक्टिव के हवाले से आप क्या कर सकते हैं, अगर आपका ये पूरे का पूरा एक फोल्डर है, ठीक है, आप उसके वर्जन्स बनाना चाहते हैं आप तो लोकली अपने पीसी के ऊपर भी बना सकते हैं, जैसे मैंने पहले भी बताया। लेकिन अगर आप सारे का सारा काम ऑनलाइन डालना चाहते हैं तो आपको GitHub की ज़रूरत पड़ेगी रिमोट रेपोजिटरीज के लिए। So this is how you work. आप डिफरेंट वर्जन्स को पहले सेव करते हैं और उसको साथ साथ आप पुश भी कर सकते हैं ऑन GitHub रेपोजिटरी। फेच का मतलब ये होता है कि किसी चीज़ को ऑनलाइन से डाउनलोड करना अपने पीसी के अंदर, और पुल पुश का मतलब होता है यहाँ पे फेंकना, पुल का मतलब है ऑनलाइन से यहाँ पे लेके आना, ठीक है।
अब यही नहीं, लोग यूज़ करते हैं git को, GitHub को कोलैबोरेशन के लिए। फॉर एग्जांपल ये मेरा पीसी है, ये किसी और का पीसी है, ये तीसरे बंदे का पीसी है, ठीक है। सो देयर आर थ्री पीपल जो एक ही टाइम पे इसके अंदर वर्जन कंट्रोल सिस्टम को कंट्रोल करके अपने डॉक्यूमेंट्स के अंदर चेंजेस ला सकते हैं। आप एक सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहे हैं, कभी भी ऐसा नहीं होता कि एक ही बंदा उस सॉफ्टवेयर पे काम कर रहा हो। There are many people those are involved in Git versioning system of that software और एक बंदा सुपरवाइज कर रहा होता है उसे। तो there are many things which we are going to learn in this lecture. यहाँ पे आपको git की समझ आ गई, GitHub की समझ आ गई। Now we are going to work and install our Git in our PCs. लेकिन उससे भी पहले कुछ ऑपरेशंस हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे, बट I would suggest कि सबसे पहले मैं अपनी विंडोज़ जो हैं आपके सामने ले आता हूँ और वहाँ पे हम बात करते हैं हमने किस तरीके से git को इंस्टॉल करना है। यहाँ पे आप जाएंगे जी गूगल पे, गूगल के जाने गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे लिखेंगे git। जैसे आप git लिखेंगे तो आपके पास यहाँ पे git SCM के नाम से एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी, ठीक है, git SCM। आप क्या कर सकते हैं, इस git SCM की वेबसाइट पे जाके डाउनलोड्स पे क्लिक करेंगे और आप पे डिपेंड करता है कि आपके पास कौन सा पीसी इस वक्त मौजूद है। यहाँ पे ये डिटेक्ट करेगा कि आपके पास कौन सा पीसी मौजूद है, तो मैं विंडोज़ के लिए इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और अगर आप देखें तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये आपसे पूछता है कि स्टैंड अलोन इंस्टॉलर चाहिए या पोर्टेबल चाहिए। I would say stand alone और मेरे पास चौंसठ जी बी चौंसठ bit Git for Windows setup चाहिए, तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। आप भी इसी तरीके से अपने पीसी के हिसाब से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास लिनक्स है, मैक है, doesn't matter, you can download this same software in the same way जो मैंने यहाँ पे आपको बताया। मीन वाइल ये यहाँ पे हमारे पास डाउनलोड हो रहा है and then we can install this into our PCs. मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि आपके पास कोई भी विंडो है, जैसे मेरे पास विंडो 11 है इस वक्त, आप डाउनलोड में जाएंगे तो आपके पास git इंस्टॉल हो डाउनलोड हो जाएगा। मैंने पहले भी इसे डाउनलोड किया हुआ है, so I am just going to open this up. आप इसको ओपन करते हैं, ये 59 MB का आपके पास सॉफ्टवेयर है। जैसे आप इसे ओपन करते हैं then you have to install this and meanwhile जब आप इसे ओपन करेंगे तो ये uh, ज़ाहिर बात है आपके पास डिफरेंट किस्म की ऑप्शंस आएंगी विच यू कैन यूटिलाइज और उसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं। ये मेरे पास by the way fifty M fifty eight M B something का है, तो you can see that as well. यहाँ पे मैं येस पे क्लिक करता हूँ। येस पे क्लिक करने के बाद हमारे पास यहाँ पे विंडो अपीयर होगी। यहाँ पे git को इंस्टॉल करने के लिए मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, नेक्स्ट येस पे क्लिक करता हूँ क्योंकि मैंने पहले से ही फोल्डर बनाया हुआ था। So I will just do that. Next next next, use Vim, इसको ऐसे ही जाने दें जो भी चल रहा है। I am not going to change anything, I am just saying next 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 next. So just to be very careful, आपको कोई चेंजेस नहीं यहाँ पे करनी।
तो इस तरीके से आपके पास git जो है ये इंस्टॉल हो जाएगा। एंड यूजुअली जब आप इसे इंस्टॉल करते हैं तो आप इसे vscode के अंदर भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं vscode अगर ओपन करूं तो हमारे पास यहाँ पे एक बटन आ रहा होता है, आप इस पर क्लिक करेंगे ना तो जब आपके पास git इंस्टॉल नहीं होगा तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ रही होगी कि install Git in your PC, तो आप उस पर क्लिक करके भी इंस्टॉल कर सकते हैं and it will work automatically. But by the way हमने क्योंकि इसे इंस्टॉल कर लिया है तो अगर आप चेक करें इसे फिनिश करने के बाद तो आपके पास रिलीज़ नोट्स वगैरह ओपन हो जाएंगे। I am not gonna open this release these release notes क्योंकि that's enough, I know already कि इसके अंदर क्या क्या करने वाला है। जैसे मेरे पास ये जनाबे वाला इंस्टॉल हो गया है Git, now I am gonna show you कि किस तरीके से git जो है वो काम करता है, लेकिन उससे भी पहले मैं स्लाइड्स के ऊपर वापस आता हूँ। यहाँ पे देखें कि हमने इंस्टॉल कर लिया git, आप भी इसे इंस्टॉल कर लेंगे, you can do it later on. सिर्फ पहले देख लीजिए कि किस तरीके से हमारे पास uh, किस तरीके से ये काम करता है। अब यहाँ पे अगर गौर करें GitHub यूज़र्स पर्सपेक्टिव के हवाले से आपके पास कुछ कमांड्स हैं। Git init की है, git add commit की है, git log की है, git के साथ स्विच या चेकआउट लिखेंगे वो कमांड है, ब्रांचिंग की है, मर्जिंग की है। And then you have some other commands as well as clone, push, pull, fetch, remote. And these all commands can be helpful if you know what you are going to do. लेकिन अभी के लिए मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि आपको online GitHub cheat sheets already available हो जाएंगी। आप सिर्फ और सिर्फ उन ऑनलाइन चीट शीट्स को देख के भी सारा काम कर सकते हैं और कोडिंग के थ्रू सारी की सारी GitHub को कंट्रोल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अभी मैं आपके सामने कोडिंग करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से हमारे पास जो GitHub है वो काम करती है, या Git किस तरीके से काम करता है। मैंने Git को इंस्टॉल कर लिया, मैं इसको बंद करता हूँ। बंद करने के बाद now I am going to create a folder. तो मैं यहाँ पे एक फ़ोल्डर बनाता हूँ uh, अपने डॉक्यूमेंट्स के अंदर और इस फोल्डर का मैं नाम रख देता हूँ git टेस्ट। ठीक है, git टेस्ट इसका मैंने नाम रखा, ये मैंने आपको पहले बता दिया इसका नाम git टेस्ट रखा है। मैं इसका डिस्प्ले साइज़ थोड़ा सा चेंज कर दूँ because seems like के डिस्प्ले सेटिंग के अंदर जाके इसको थोड़ा सा जूम इन मैं कर लूँ अगर, तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। स्केल डिस्प्ले में scale 300, not that one, display monitor brightness, display resolution, यहाँ से इसको मैं, मेरे पास बड़ी हैवी किस्म की आ रही है तो मैं इसको 1920 बाई 1080 करना चाह रहा हूँ, if I can see that. ये तो बहुत छोटी होगी। ओके, खैर इसको बाद में देखता हूँ मैं, टाइम ज़ाया नहीं करते। यहाँ पे मैंने डिस्प्ले में git टेस्ट जो है इसे फोल्डर को बनाया, ये फोल्डर मेरे पास आ गया। अब आपने स्टार्ट पे जाना है, यहाँ पे git लिखना है तो आपके पास git का गुई भी आ जाएगा और git बैश भी आ जाएगा। So we are going to work with git bash. जैसे आप इस तरीके से git बैश को ओपन करेंगे then you will see this kind of terminal. Git bash को ओपन करने के बाद आपने इस टर्मिनल में जाना है, सी डी करके चेंज डायरेक्टरी करने के बाद डॉक्यूमेंट्स में जाना है, डॉक्यूमेंट्स, और डॉक्यूमेंट्स के अंदर एल एस जब आप लिखेंगे तो आपके पास फोल्डर आ जाएगा git टेस्ट। मैं सी डी यानी कि चेंज डायरेक्टरी स्पेस और यहाँ पे मैं लिखता हूँ git टेस्ट, तो ये मेरे पास इस तरीके से git टेस्ट का फोल्डर ओपन हो गया, ठीक है। अब जैसे मैंने git टेस्ट का फोल्डर ओपन किया है, you will see now one thing in this, uh, terminal, और पीछे आपके पास बैकग्राउंड भी आ रहा होगा। यहाँ पे मैं लिखता हूँ एल एस। एल एस का मतलब होता है कि जो भी मेरे पास फोल्डर्स हैं इसके अंदर वो सारे के सारे शो करो, क्योंकि मेरे पास अभी कोई फोल्डर नहीं है, so it didn't show me anything. जैसे मैंने यहाँ पे git इनिट लिखा, इसका मतलब है कि git की रेपोजिटरी को इनिशियलाइज कर दो। लिखने के फ़ौरन बाद अब दोबारा से मैं एल एस करता हूँ, एल एस माइनस एल करता हूँ, L S minus A L करता हूँ, तो मेरे पास ये फोल्डर बन गया डॉट git का inside this one. So this means कि मेरे पास अब ये वाली ब्रांच स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे अगर आप यहाँ पे व्यू करें अपने फोल्डर्स को और आप हिडन फाइल्स को व्यू करना चाहें, then your hidden files will show up here, ठीक है। और उसके अंदर git का एक फोल्डर बन चुका है। इसका मतलब है आपकी रेपोजिटरी स्टार्ट हो गई है। अब यहाँ पे मैं एक फ़ाइल बनाता हूँ, से फॉर एग्जांपल टच, ये कमांड लाइन होती है, डोंट वरी अगर आपको नहीं पता, तो टेस्ट डॉट टी एक्स टी। मैंने जैसे ये फाइल बनाई, यहाँ पे ये फाइल बन गई पीछे, ठीक है। ये आप चेक करें, ये मेरे पास एक टेस्ट की फाइल बन गई, राइट। अब टेस्ट की फाइल बनाने के बाद मैंने क्या किया है, मैं अब git को यूज़ करते हुए इसको फेच भी कर सकता हूँ और इसको इनिट भी कर सकता हूँ, I can do a lot of other things, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, से फॉर एग्जांपल मेरे पास, अ, ये वाली विंडो ओपन है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ, गूगल पे जाने के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ git cheat sheet, git cheat sheet. जैसे मैं git चीट शीट लिखूंगा देन यू विल सी कि आपके पास एक git चीट शीट ओपन हो जाएगी। फॉर एग्जांपल ये वाली पहले वाली मैं ओपन कर लेता हूँ जिसके अंदर मेरे पास पीडीएफ के अंदर फाइल्स अवेलेबल हैं। सो ये git चीट शीट मेरे पास ओपन हो जाएगी। This will show you all the commands जो आप देख सकते हैं, ठीक है। सो जब भी आपने स्टार्ट करना है कुछ भी, तो उसके लिए आपने किस तरीके से मूव करना है, I am going to show you that one. अब अगर मैं आपको सारा कुछ यहीं पे बताता रहूं इनसाइड द टर्मिनल, तो ये आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल भी हो सकता है और थोड़ा सा ये बोरिंग भी काम हो सकता है।
मैं क्या करता हूँ, इसे बंद करता हूँ इस वक्त एंड आपको एक सादा तरीके से, बहुत आसान तरीके से बताता हूँ, कमांड लाइन की ज़ुबान से हटके। git टेस्ट को मैंने रिमूव कर दिया, फोल्डर पूरे का पूरा रिमूव कर दिया। Now we are going to open V S code. V S code के अंदर आपने जाना है, जाने के बाद आपने यहाँ पे क्लिक करना है ये तीन बटनों के ऊपर, ठीक है। और फॉर एग्जांपल मैं एक यहाँ पे फोल्डर बनाता हूँ और उसका नाम रख देता हूँ, यहाँ पे फोल्डर का नाम रख देता हूँ my files for, uh, six months course, months course. इसमें आपने कोई भी, अ, जो है वो स्पेस नहीं देनी, अंडरस्कोर यूज़ करना है। जैसे आप यहाँ से अब ओपन फोल्डर करेंगे तो ये क्या करेगा आपका, बेसिकली आपको उसी फोल्डर पे ले जाएंगे आप, आप यहाँ से इस फोल्डर को ओपन कर लेंगे, ठीक है। मैंने ये वाला फोल्डर ओपन कर लिया जहाँ पे मैंने फोल्डर बनाया था पूरे का पूरा, और इसको मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ। It doesn't have any file. मैं यहाँ पे एक फाइल बनाता हूँ जिसका नाम रखता हूँ रीड मी डॉट एम डी, एक मार्क डाउन फाइल बना ली, ठीक है। मैंने जैसे इसको मार्क डाउन की फाइल बनाया, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ माई टास्क, इसको मैं एंटर करके कंट्रोल एस करके सेव कर देता हूँ, ठीक है। ये एक फाइल है मेरे पास, इसको मैंने सेव कर दिया। It looks like this, markdown की फाइल है, python की फाइल्स भी होंगी और इसी फोल्डर के अंदर आपका बहुत ज़्यादा डेटा ऑलरेडी अवेलेबल होगा। आपने इन तीन बटनों पे, इस बटन पे क्लिक करना है सोर्स कंट्रोल पे, या कंट्रोल शिफ्ट जी दबाएंगे तो आपके पास ये लेफ्ट साइड पे जो एक चीज़ आ रही है ये आ जाएगी। मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद अब ये मुझसे पूछ रहा है कि इसको इनिशियलाइज करना है एज ए रेपोजिटरी इस फोल्डर को या नहीं। तो ये वही कमांड है जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने स्टार्ट की थी, which was git init, यानी कि आप इनिशियलाइज करते हैं एक रेपोजिटरी को। बजाय कमांड लाइन में लिखने के मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, मैं कहता हूँ हाँ भाई करना है, इसने इसको इनिशियलाइज कर दिया। अब इनिशियलाइज करने के फ़ौरन बाद आपने क्या करना होता है, आपने यहाँ पे एक मैसेज लिखना होता है, कमिट मैसेज इसे बोलते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि जब भी कोई बंदा ये चेंज देखेगा, that person will know कि किसने ये चेंज किया, उसका नाम क्या है और चेंज किस बारे में है। तो ये कमिट मैसेज जो होता है ये लिखना बहुत ज़रूरी है, इसके बगैर vscode नहीं चलता आगे। तो आपने मीनिंगफुल कमिट कोड यहाँ पे लिखना है। अब यहाँ पे मैं कौन सा कमिट कोड दे रहा हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, uh, adding text into my M D file, ठीक है, या मैं यहाँ पे लिख देता हूँ read, read me dot M D file. मैं जैसे इसको कमिट करता हूँ, now my commits has been saved inside the repository जो मैंने स्टार्ट की है। अभी ये लोकल है, मैंने इसको GitHub पे नहीं लेके गया। आप देखें मैं यहाँ वहाँ पे जो काम कर रहा हूँ सारा कुछ यहाँ पे भी हो रहा है। What I can do now, अगर मैं यहाँ पे पब्लिश ब्रांच पे क्लिक करूँगा फ्रॉम here, ठीक है, पब्लिश ब्रांच पे क्लिक करते ही ये मुझसे पूछेगा कि कहाँ पे अपलोड करनी है, क्यों अपलोड करनी है और कैसे अपलोड करनी है, ठीक है। और यहाँ पे पब्लिश ब्रांच पे क्लिक करते ही आपके पास ये ऑप्शन भी आ जाएगी and you have to connect your, uh, actually the GitHub, uh, जो आपका अकाउंट है उसके साथ। अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, मेरा अकाउंट ऑलरेडी यहाँ पे GitHub के साथ लिंक है, तो मैं इसको साइन आउट पहले कर लेता हूँ। सो then we will see कि हमारे पास जो अकाउंट अवेलेबल है क्या हम इसको यूज़ कर सकते हैं या नहीं कर सकते। Let me see that.
ओके, मैं यहाँ पे पब्लिश पे क्लिक करता हूँ। If it shows me my account still then it's fine, otherwise ये क्या होगा, आपको ऑटोमेटिकली ये पूछेगा कि कहाँ पे इसको अपलोड करना है और किस तरीके से आपने अपलोड करना है। से फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे स्टार्ट किया और ये मेरे पास एक ब्रांच आई थी, मैं इस पर क्लिक करता हूँ दोबारा से, ये मेरे पास इसका पूरा का पूरा जो है अकाउंट डिटेल्स है। मैं इसको दोबारा से रीसेट करता हूँ पहले, क्योंकि मैंने अपना जो अकाउंट है इसे साइन आउट किया यहाँ पे अभी। Because of that reason maybe I have to go through another step. Exactly now it's working fine. जैसे मैं पब्लिश पे क्लिक करता हूँ इट्स आस्क मी, ये तो GitHub Copilot का है, इसको बाद में देखते हैं। ये मुझे कहेगा कि क्या आपने अपनी GitHub की आईडी इसके साथ लिंक करनी है। ऑब्वियसली आपको करनी पड़ेगी और आपको अलाउ पे क्लिक करना पड़ेगा। लेकिन उससे भी पहले आपके लिए ज़रूरी है कि आप यहाँ पे जाएं GitHub के ऊपर, github dot com के ऊपर, और github dot com के ऊपर जाने के फ़ौरन बाद आप साइन इन करें। जैसे आप साइन इन करेंगे it will give you a prompt. मैंने यहाँ पे साइन इन किया और ऑब्वियसली मैंने टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन कोड लगाया हुआ है, so I need to work on that. मैं जैसे टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन कोड के ऊपर काम करता हूँ then it will be working fine. So let me have one minute, क्योंकि मेरा मोबाइल जो है इसके साथ अटैच है। I have to confirm that two factor authentication code for just one second. Give me that time so I can actually configure that. और जैसे ही मेरे पास आएगा then it will be working fine. तो मेरे पास कोड जो है वो मैं अपने मोबाइल में डालता हूँ बिकॉज मैंने टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऑन की हुई है। और जैसे मैं इसको रन करूँगा यू विल सी कि यहाँ पे आपके पास ये कंफर्म हो जाएगा। And now you can see the confirmation message here. ठीक है, आपके पास ये कंफर्मेशन मैसेज जो है चल पड़ा है and GitHub is working fine. मैं अपना कैमरा जो है इसको थोड़ा सा सेट कर लेता हूँ। ओके, तो मेरा कैमरा अभी नहीं चल रहा, so let me fix that one as well. आप मीनवाइल अपनी GitHub की प्लीज़ आईडीज़ जो हैं उन्हें बना लें।
Just give me one second क्योंकि मैं अपना कैमरा ज़रा ऑन कर लूँ। कैमरा ना हुआ then I will have my HD camera on. The quality of that camera would be a little bit less, but I think it's fine for now. Okay, तो अब देखते हैं कि किस तरीके से ये चीज़ काम करती है। अ, मैं यहाँ पे face HD camera on कर लेता हूँ। Now it's working fine. तो अब मैं आपको नज़र भी आ रहा हूँ और होपफुली आवाज़ भी सही आ रही होगी। Here we can have a look into our GitHub account. ये मेरा GitHub account है, मैं लॉगिन हो गया हूँ। लॉगिन होने के बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर लेना है। ये अलाउ का बटन आ रहा होगा आपके पास, इस पे आपने क्लिक करना है। मैं जैसे क्लिक करता हूँ it will actually ask the authentication permission from online. तो मैं कहूँगा ठीक है इसको कर लो, एंड अलाउ करने के बाद सब कुछ मानने के बाद मैं इसको ओपन करूँगा vscode के अंदर, एंड you will see कि I am actually signing into my GitHub account. और यहाँ पे GitHub account के अंदर साइन इन होने के फ़ौरन बाद it will actually show me कि मैं किस जगह पे इसे पब्लिश कर सकता हूँ। Now it will ask me if I want to submit this as a private repository या पब्लिक। मैं पब्लिक पे क्लिक करता हूँ और इस रेपोजिटरी का नाम जो मैंने यहाँ पे लिखा है यही पब्लिक रेपोजिटरी ऑलरेडी ऑनलाइन भी मेरे पास अवेलेबल हो जाएगी। And now you can see कि जो काम मैं अपने vscode में करूँगा सारे का सारा पब्लिकली अवेलेबल होगा on online GitHub repository. Sometimes आपके पास क्या होता है, आपके पास कुछ इस तरीके से git log पूछता है और वो कहता है कि आप काम नहीं कर सकते because you didn't write your GitHub config commands और आपको इसके ऊपर काम करना है। ठीक है, we will do that now. और जो काम है हमारा मैं अभी आपको दिखाता हूँ। I think we need to add these two things. आपको यहाँ पे git config user name और फर्स्ट नेम ऐड करना है जो आपकी GitHub की अकाउंट का है। तो मैं वही चीज़ यहाँ पे ऐड करता हूँ। सिंपली मैं यहाँ पे ऐड करने के बाद ज़ाहिर बात है मेरा जो नाम है वो यहाँ पे लिखता हूँ, तो it's this name on my GitHub ID. मैंने जैसे इंटर किया ये ऐड हो गया। अब हमने क्या करना है, दूसरा काम करना है। दूसरा काम क्या है, अपना ईमेल ऐड करना है जो मेरा प्रॉपर GitHub का ईमेल है। ठीक है, मैं यहाँ पे वो ऐड करता हूँ। So just give me one second, और यहाँ पे वो ईमेल ऐड हो जाएगा if I add that here. तो इसको मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ and then I will show you.
ओके, तो मैंने अपना ईमेल भी ऐड कर दिया है और git config आईडी भी ऐड कर दिया है, और मुझे वही आईडी ऐड करनी है which has my original name and email address online, ठीक है। तो मैंने उसको करने के बाद यहाँ पे पब्लिश ब्रांच को करते हैं। लेट्स सी कि अब हमें क्या कहती है। अदरवाइज अगर एरर आती हुई then we will find an, uh, a kind of you know pattern कि किस तरीके से इन एरर्स को रिजॉल्व करना, but hopefully this will be working fine. Now it's asking me again कि GitHub के अंदर साइन इन करें। मैं कहता हूँ ठीक है जी, sign in to your with browser कर लेते हैं। और जैसे मैं ब्राउज़र के साथ साइन इन करता हूँ, ऑथेंटिकेशन सक्सीडेड, वो कह रहा है कि आप वापस चले जाएं अपनी वेबसाइट के ऊपर, वापस, अ, सॉरी vscode के ऊपर मैं आ गया हूँ वापस। लेट्स सी ऑथेंटिकेशन होने के बाद अगर ये काम करता है या नहीं करता। And this is how you can actually do all the things. अब देखें जी ये काम कर गया because everything is working fine. Now मैं यहाँ पे जो भी चेंज करूँगा वो मेरी ऑनलाइन रेपोजिटरी पे आएगी। अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊँ कि मेरी जो रेपोजिटरी है वो कहाँ पे अपलोड हुई है, तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, अपनी रेपोजिटरी ओपन करता हूँ। रेपोजिटरी ओपन करने के बाद यहाँ पे देखेंगे आप कि मेरे पास जो पहली ही रेपोजिटरी है my, my file for six months course, तो ये जो मैंने रिसेंट रेपोजिटरी बनाई है ये ऑनलाइन मेरे पास अवेलेबल हो गई है। And you can actually see कि सारा का सारा डेटा सेट जो है वो ऑनलाइन मेरे पास यहाँ पे ईजी वे में शो भी हो रहा है। और अगर मैं कोई चीज़ यहाँ पे चेंज करता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ माई फर्स्ट चेंज, लिखने के बाद मैंने यहाँ पे कंट्रोल एस दबाया। जैसे मैं कंट्रोल एस दबा के सेव करूँगा you will see one change here. तो आप इन चेंजेस को स्टैग्ड कर सकते हैं, यहाँ से स्टेज चेंजेस भी बोलते हैं, स्टैग भी बोलते हैं, इट्स टोटली अप यू। तो मैं स्टेज बोलता हूँ इसको बेसिकली, तो इसको हम स्टेज चेंजेस करते हैं। तो ये स्टेज हो गई है। अब हम इसको कमिट करेंगे। तो यहाँ पे मैं अगर मैं लिखता हूँ दोबारा से फर्स्ट चेंज इन फाइल, इसको मैं कमिट करता हूँ। कमिट करने के बाद ये मुझे कहेगा कि सिंक करें इन चेंजेस को ऑनलाइन। अभी तक के लिए कुछ भी ऑनलाइन यहाँ पे शो नहीं हो रहा माई टास्क के अलावा, ठीक है। मैं इसको रिफ्रेश भी करके देख लिया, nothing is being shown here other than that. लेकिन हमारी फाइल के अंदर हमने ऑलरेडी एक चेंज की है, माई फर्स्ट चेंज। मैं जैसे सिंक पे क्लिक करता हूँ देन यू विल सी कि सिंक होते ही जितना डेटा या जो फाइल मैं यहाँ पे अपने पास सेव करता हूँ वो सारी की सारी ऑनलाइन अवेलेबल हो जाएगी फॉर एवरीवन, ठीक है। और लेट्स सी, जैसे ये मेरे पास यहाँ से कमिट करना फिनिश हुआ, सिंक करना फिनिश हुआ, मैं यहाँ पे आया, मैंने इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश होने के बाद ये चेंजेस यहाँ पे सिंक हो गई। यही नहीं भाई, आप अपने फोल्डर्स बना सकते हैं। मैं यहाँ पे बनाता हूँ फोल्डर डैश या अंडरस्कोर वन, एक फोल्डर बनाया और इस फोल्डर के अंदर मैं अब यहाँ पे फोल्डर पे क्लिक करके रखता हूँ, फाइल बनाता हूँ test dot I P Y N B. इस टेस्ट की फाइल को मैंने बनाया, मैंने कंट्रोल एस सेव किया। अब आप देखिएगा जैसे मैंने इस फाइल को बनाया यहाँ पे चेंजेस आ गई। सो यूजुअली आप क्या करते हैं, एक प्रोजेक्ट के स्टार्ट में और एंड में कमिट करते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपने बार बार कमिट करना है, but I am just showing, showing you. तो फोल्डर मेड, for the first time. ये मैं अपना कमिट लिख रहा हूँ और यहाँ पे मैं इस पे क्लिक करने के बाद अब इसको कमिट एंड पुश भी कर सकता हूँ, कमिट एंड सिंक भी कर सकता हूँ। पुश का मतलब है कि ये सारा कुछ कमिट के फ़ौरन बाद ऑटोमेटिकली पुश हो जाए। सिंक का मतलब है अगर सारा कुछ ऑनलाइन पड़ा हुआ है तो वो ऑटोमेटिकली सिंक हो जाए। मैं कमिट एंड पुश पहले करता हूँ, आप देखिएगा कि मैंने कमिट एंड पुश किया है। Now everything is going online in a second and this will help you to understand कि किस तरीके से आपका डेटा सारा पुश हो रहा है। तो ये मैंने वहाँ से पुश किया, मैं जैसे इसको रिफ़्रेश करता हूँ you will see कि जनाबे वाला यहाँ पे आपके पास एक फ़ोल्डर बन चुका है, ठीक है। अब अगर मैं कोई ऑनलाइन चेंज करता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं इस रीडमी फाइल के अंदर कोई चेंज करता हूँ ऑनलाइन GitHub के अकाउंट के थ्रू, then you will see कि किस तरीके से ये सारे का सारा मामला हमारे पास सिंक होता है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ माई सेकंड चेंज, करने के बाद मैं कंट्रोल एस दबाऊंगा तो ये कमिट यहाँ पे आ जाएगा। आप यहाँ पे अपना मैसेज भी लिख सकते हैं। मैंने यही कमिट मैसेज लिखा है कि मैंने अपडेट किया रीडमी फाइल। मैं यहाँ पे लिखता हूँ कमिट। कमिट करने के बाद जनाबे वाला ये मेरी GitHub जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पे सेव हो गई है। But on the other side अगर आप गौर करें तो आपके पास यहाँ पे वो चीज़ शो होनी चाहिए, ठीक है। अगर आप यहाँ पे सिंक पे क्लिक करें या what ever you do, तो हम क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल vscode को बंद करते हैं, मैं दोबारा से ऑन करता हूँ एंड जैसे मैं इसे ऑन करता हूँ it will actually check online things. मैं GitHub Copilot को भी नहीं यूज़ करता। सो आपको ये बताएगा कि सिंक चेंजेस आप कर लें, कोई किसी ने ऑनलाइन चेंजेस कर दी हैं। तो फॉर एग्जांपल मैंने सिंक करता हूँ, सिर्फ सिंक का बटन दबाना है and everything will be synced online. तो अगर आप गौर करें तो यहाँ पे हमारे पास चीज़ें जो हैं ऑटोमेटिकली सिंक हो चुकी हैं and this is how you can view the synced change. देखा, my second change, and this is how it works. आप ऑनलाइन चेंजेस को भी सिंक कर सकते हैं, अपनी चेंजेस को भी पुश कर सकते हैं। And there are many other things in Git and, uh, GitHub portfolio which you can understand. और यहाँ पे मैं आपको एक पॉइंट पे लेके आता हूँ which is very important whenever you are working on GitHub, तो that is GitHub student developer pack. आप इस स्टूडेंट डेवलपर पैक के ऊपर काम करें ज़रूर और इसको अपने पास सेव करें। आपके पास स्टूडेंट आईडी है, आपके पास स्टूडेंट अकाउंट है, then you must use this student developer pack which gives you a lot of a lot of packages and a lot of things free of cost, ठीक है। तो आपने क्या करना है, साइन इन विद GitHub करना है और साइन इन करने के बाद आपके पास यहाँ पे साइन अप की ऑप्शन आएगी for student developer pack, then you have to find it out. अब क्या है जी, ये क्यों ज़रूरी है स्टूडेंट डेवलपर पैक और एजुकेशन और बाकी चीज़ों के लिए क्यों ज़रूरी है? मैं यहाँ पे अगर क्लिक करूँ यहाँ पे अगर गौर करें तो स्टूडेंट डेवलपर पैक पे आप क्लिक कर सकते हैं and this student developer pack is important क्योंकि GitHub Copilot आपको टोटली फ्री में अवेलेबल है। What is GitHub Copilot, इसके बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ये बार बार मुझे पूछ रहा है GitHub Copilot का, तो GitHub Copilot is kind of extension which you can install here. GitHub Copilot आप यहाँ पे लिखेंगे या Copilot लिखते हैं। मैं इस एक्सटेंशन को सर्च करता हूँ, ये वाली एक्सटेंशन है, मैंने इसको इंस्टॉल किया हुआ है, आप भी इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के बाद जब आपके पास GitHub Copilot होगा then you can actually sign in to GitHub. मैं जैसे अलाउ करता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली साइन इन हो जाएगी because I have already provided the permission to sign in. और जैसे ये मेरे पास चीज़ साइन इन होगी एंड ओपन करते हैं हम इसे, then you will see a change here. अब हमारे पास GitHub Copilot open हो गया। अब मैं टेस्ट के अंदर यहाँ पे लिखना चाहता हूँ create a line plot with dummy data, ये मैंने लिखा, ठीक है। यहाँ से अपने कर्नल साहब पहले मैंने सेलेक्ट कर लेना because I have to select something. So let's see अब GitHub क्या करेगा। GitHub Copilot will actually help you, और किस तरीके से हेल्प करेगा we are going to see that. पहले तो मैं इसको रीस्टार्ट करूंगा because whenever you install something and activate something it's always recommended to reinstall things. मैंने इसको री इंस्टॉल किया and now you will see कि यहाँ पे आपको सजेशन आने लग जाएंगे, ठीक है। और वो सजेशंस यहाँ पे ये व्हील जो घूम रहा होता है it's it is gonna give you दो सजेशन। मैं कुछ नहीं कर रहा और ये चैट जीपीटी को यूज़ करते हुए आपको एक लाइन प्लॉट बना के दिखाएगा। देखें इसने खुद ही डेटा जनरेट किया है, खुद ही डेटा जनरेट करने के बाद it's gonna show you some kind of line plot. और मैं कुछ नहीं बना रहा, believe me, I am just putting enter and tab and that's it. और उस प्लॉट को आप अच्छे से देख सकते हैं, आप टाइटल ऐड कर सकते हैं something like this and axis add कर सकते हैं। मैं सिर्फ एंटर दबाता जा रहा हूँ, it's automatically doing everything. So ये ऑटो कोड आप इसके थ्रू कर सकते हैं। Display the plot P L T dot show, जैसे मैंने इसको रन किया है ये जनाब आपके पास एक लाइन, सिंपल लाइन प्लॉट आपके पास आ गया। सो इस तरीके से आपको ये सजेस्ट करता। यही नहीं, आप यहाँ पे भी लिख सकते हैं कि for example give me an example of, say for example of a plot using Plotly for Titanic data downloaded from sns.load data set. तो जैसे मैंने यहाँ पे साइड में चैट भी देखी, ये GitHub chat है Copilot की, which comes with the GitHub Copilot. तो ये क्या करेगा, आप यहाँ पे चैट लिखें, चैट लिखने के फ़ौरन बाद it's gonna think for a moment, और थिंक करने के बाद ये आपको कोड देगा which you can actually just click on the code, वो यहाँ पे कोड स्निपेट ऐड हो जाएगी और उस कोड स्निपेट के थ्रू आप कुछ भी काम कर सकते हैं।
सो, जैसे मैंने ये लिखा है यहाँ पे यू विल सी दैट ये मेरे पास कोड स्निपेट है, ये मैंने ऐड की है। मैं इसको रन करने की कोशिश करता हूँ, अगर मेरे पास प्लॉटली इंस्टॉल हुआ it's gonna give me some kind of nice plot. और मैंने कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ और सिर्फ वो चीज़ वहाँ पे लिखी है। And it will take some time by the way. क्यों? क्योंकि हमारे पास जो प्लॉट प्लॉटली का आता है, यू सी मैंने कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ और सिर्फ प्लॉट की टाइप लिखी है एंड एट द एंड हमारे पास प्लॉट आ गया। This is about GitHub Copilot. और अगर आप GitHub Copilot को यूज़ करना चाहते हैं then you have to work alongside with the with the things जो भी मैंने आपको बताई हैं। आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने जितना देखा है इसको इम्प्लीमेंट करें, GitHub के ऊपर काम करें, GitHub को चलाना सीखें और अपने कोड को एक फाइनल रेपोजिटरी जिसका एक प्रॉपर अच्छा नाम हो उसको पुश करते जाएं और अपनी सारी चीज़ें ऑनलाइन GitHub रेपोजिटरी के ऊपर सेव रखें। आप में से जितने लोग हैं जो स्टूडेंट हैं वो GitHub जो आपका स्टूडेंट डेवलपर पैक है वो लें, और जो टीचर्स हैं वो टीचर डेवलपर पैक ले सकते हैं। आप गूगल पे सर्च करें, एवरीथिंग इज़ अवेलेबल देयर। यही नहीं, एक और चीज़ last but not the least मैं कह के आपको बताता हूँ, वो ये है जनाबे वाला कि आप अगर ऑनलाइन जाएं तो स्टूडेंट डेवलपर पैक के बिल्कुल साथ आप कैंपस एक्सपर्ट की एप्लीकेशन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, which gonna help you a lot. ठीक है, सो कैंपस एक्सपर्ट पे क्लिक करें और इसकी लास्ट डेट जो है वो एप्लीकेशन की यहाँ पे लिखी होगी, which can help you. For example as a student आप एक कैंपस एम्बेसडर बन सकते हैं और उसकी लास्ट डेट जो है वो उनतीस फरवरी है टू अप्लाई फॉर दैट। इसके कई पर्क्स हैं। आप एक बड़ी जो GitHub की बहुत बड़ी रेपोजिटरी है या बहुत बड़ी जो कम्युनिटी है उसके अंदर एज ए कैंपस एम्बेसडर अपनी यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, and then they send you a lot of things to create some kind of events as well. ये था जी अभी तक के लिए, होपफुली आपको समझ आई होगी। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि सब कुछ प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। ठीक हो गया।